तो चलिए अब बात करें मध्य प्रदेश की तो मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री पद को लेकर असमंजस के हालात हैं। आपको बता दें 20 साल में ये पहला मौका है जब Result के बाद सीएम का नाम तय करने में इतने दिन लग रहे हैं। देखिए हमारी खास रिपोर्ट।
चुनने में टूटा रिकॉर्ड। 20 साल में पहली बार टूटा रिकॉर्ड। Result के बाद पहली बार लगेंगे 8 दिन। अब पर्यवेक्षक की रायशुमारी के बाद फैसला। मध्य प्रदेश में यह पहला मौका है जब भाजपा Result आने के बाद भी मुख्यमंत्री का चेहरा तय नहीं कर पा रही। तीन दिसंबर को नतीजे आ गए और अब तक सस्पेंस बना हुआ है। अब 8 दिन बाद यानी 11 दिसंबर को भाजपा विधायक दल की बैठक के बाद ही इस पर फैसला हो सकेगा। इससे पहले के चुनाव में भाजपा ने Result आने के दो से पाँच दिन बाद ही मुख्यमंत्री के नाम का ऐलान कर दिया था, क्योंकि भाजपा ने मुख्यमंत्री का चेहरा घोषित करके ही चुनाव लड़ा था। 2003 में उमा भारती के चेहरे को प्रोजेक्ट कर चुनाव लड़ा गया था। इसके बाद 2008 से लेकर 2018 तक शिवराज ही चेहरा रहे हैं। इस बार चुनाव में भाजपा ने किसी भी चेहरे को प्रोजेक्ट नहीं किया। पार्टी ने मुख्यमंत्री के चयन के लिए तीन पर्यवेक्षक नियुक्त किए हैं। इसमें हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर, ओबीसी मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर के लक्ष्मण और पार्टी की राष्ट्रीय सचिव आशा लकड़ा शामिल हैं। तीनों पर्यवेक्षक रविवार या सोमवार को भोपाल आ सकते हैं और विधायकों से वन टू वन चर्चा कर सकते हैं। हालाँकि एक्सपर्ट्स का कहना है कि पर्यवेक्षकों की नियुक्ति तो की गई है, लेकिन बीजेपी के संसदीय बोर्ड में मुख्यमंत्री के नाम पर फैसला होता है। Bureau report, INH twenty four into seven, Bhopal.